नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
उत्तराखंड के उत्तरकाशी में दीपावली के दिन सुबह चार बजे एक निर्माणाधीन टनल का 60 मीटर का हिस्सा धंस गया। इसमें 41 मजदूर फंस गए। छह दिन तक अंदर फंसे लोगों की संख्या 40 बताई जा रही थी, लेकिन शनिवार सुबह एक मजदूर की संख्या बढ़ गई। संभव है कि अंदर और भी मजदूर फंसे हों। अंशु मनीष ने बताया कि अंदर मौजूद लोगों की संख्या 41 है। हादसे का आज सातवां दिन है और रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा नहीं हो सका है। टनल में फंसे मजदूरों को पाइप के जरिए ऑक्सीजन, खाना, पानी और दवाई पहुंचाई जा रही है। पिछले छह दिनों में सबसे पहले एक्सकेवेटर के जरिए टनल से मलबा निकालने की कोशिश हुई। इसके बाद तीन अलग-अलग ऑगर्स मशीनों से ड्रिलिंग कर मलबे के अंदर स्टील पाइप भेजकर मजदूरों को निकालने का प्रयास हुआ, लेकिन अब तक सारे प्लान फेल हो रहे हैं। pmo डिप्टी सेक्रेटरी मंगेश घिल्डियाल और pmo एडवाइजर भास्कर खुलवे ने शनिवार सुबह घटनास्थल पहुंचकर एनएचएआई, रेलवे और नॉर्वे के इंजीनियर्स और एक्सपर्ट्स के साथ मीटिंग की। इसमें रेस्क्यू के लिए अब टनल को ऊपर से काटकर अंदर फंसे लोगों को एयरलिफ्ट करने की योजना बनाई। इसके लिए पहाड़ के ऊपर पेड़ काटकर मशीन ले जाने का रास्ता बनाया जा रहा है। नई ऑर्गस मशीन भी शनिवार सुबह 11 बजे उत्तरकाशी पहुंच गई, लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू नहीं हो सका। अब इसके लिए वर्टिकल ड्रिलिंग मशीन मंगवाई जा रही है, जो टनल के ऊपर पहाड़ और टनल को काटकर लोगों का रेस्क्यू करेगी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।